Hello friend, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ventricles of the brain के बारे में। बहुत short to the point specific होगा आज का वीडियो। सबसे पहले समझ लेते हैं कि ventricles का क्या मतलब है। ये जो टर्म है ventricles, इसे आप आने वाले सेकेंड सेमेस्टर में एक दूसरे टॉपिक के अंदर पढ़ेंगे, तब भी वहां पे आपको काम आएगा और आज भी आपको यहाँ पे काम आने वाला है। Ventricles का मतलब है fluid filled cavities within the brain, यानी कि ये ventricles एक ऐसी कैविटी है, एक गड्ढानुमा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर फ्लूइड भरे हुए होते हैं और ये आपके ब्रेन में पाया जाता है। अगर हम आज के टॉपिक के रिस्पेक्ट के साथ इसको जोड़ करके देखें तो there are four ventricles in the brain. हमारे ब्रेन में चार ventricles पाए जाते हैं और ये आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं एमसीक्यूज के रेस्पेक्ट में। अंडरलाइन करिएगा, चार ventricles पाए जाते हैं। कहाँ पे, क्या नाम से जानते हैं? टू lateral ventricles, दो ventricles लेटरल पोजीशन पे होते हैं। लेटरल क्या है, प्रॉक्सिमल क्या है, सुपीरियर क्या है, इंफीरियर क्या है, मीडियल क्या है, ये सब हमने पहले के लेक्चर में कवर किया हुआ है, तो आप वहां से वापस से रिकॉल कर सकते हैं। तो दो यहाँ पे lateral ventricle हो गए और तीसरा आपका third ventricle, उसके बाद चौथा ऑब्वियसली उसके नाम के अकॉर्डिंगली fourth ventricle होगा। चलिए देख लेते हैं इन ventricle को। यहाँ पे lateral ventricle को दो इसलिए बोला गया है क्योंकि ये लेटरल पार्ट में पाए जाते हैं और दोनों दूसरे के साथ सिमिलरिटी मैच करते हैं, इसलिए इनको टू lateral ventricle के नाम से बोला गया है। तो lateral ventricle ये उसका मेन पार्ट है। Lateral ventricle क्या है, कहां पाए जाते हैं, वो देखते हैं। The lateral ventricles are the largest ventricles. अगर हम आप उनके साइज के रेस्पेक्ट में बात करो तो lateral ventricles सबसे बड़े ventricles होते हैं। ये आप अपने डायग्राम पे भी देख सकते हो। आपको यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं ब्लू कलर में, ये जो बड़े-बड़े आपको दिख रहे हैं ना, ये ब्लू कलर वाले, ये हैं आपके lateral ventricles. यहाँ पे दो हैं संख्या में, ये पहला वाला और एक ये आपका दूसरा वाला। यहाँ पे डायग्राम में आपको दोनों बहुत पास दिख रहे हैं, बट थोड़े से बीच में इनके डिस्टेंस होता है। ये लोकेट होते हैं आपके cerebral hemisphere के पास। आपको पता है कि आपके ब्रेन में दो hemisphere होते हैं। यहाँ पे ये जो आपका lateral ventricles है ये cerebral hemisphere के पास पाए जाते हैं। वन इन ईच hemisphere, हर एक hemisphere में एक पाया जाएगा। तो जैसा अभी अभी कहा कि दो hemisphere होते हैं और ये एक hemisphere में एक पाया जाएगा, तो एक के रिस्पेक्ट में एक, तो दो के टोटल में दो hemisphere के रिस्पेक्ट में दो ventricles हो गए आपके। They are connected to the third ventricles through a narrow passage called the interventricular foramen. अब यहाँ पे ये महत्वपूर्ण है क्योंकि आगे हम जब cerebrospinal fluid के बारे में पढ़ेंगे ना, तो भी यहाँ पे ये चीजें काम आने वाली हैं।
ये कौन? Lateral ventricle. दोनों lateral ventricle एक साथ आगे जाकर के third ventricle से कैसे कनेक्ट होते हैं? ये एक नैरो सकरे पासेज के साथ कनेक्ट होते हैं जिसे हम इंटरवेंट्रिकुलर फोरमेन कहते हैं। और इसके बारे में भी हमने आपको टर्मिनोलॉजी में बताया कि फोरामेन का क्या मतलब होता है, तो वहां से भी आप रिकॉल कर सकते हैं। मेरा हमेशा ये रिक्वेस्ट होता है कि किसी भी मेन टॉपिक पे जंप करने से पहले एटलीस्ट उसके स्टार्टिंग पॉइंट को जरूर समझा जाए। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टाइप ऑफ ventricle है, ये हमारा third ventricle है। दो हो गए लेटरल, तो ये बच गया हमारा तीसरा third ventricle. The third ventricle is a middle cavity. ये एक मिडिल कैविटी है जो कि आपको यहाँ पे दिख भी रहा है, लगभग लगभग एक प्रकार से कह लीजिए मैरून कलर में आपको नजर आ रहा है third ventricle. तो यहाँ पे क्या लिखा है, third ventricle is the mid line cavity located in the diencephalon. ये एक पार्ट है, इसके बीच में पाया जाता है, जो कि आप अपने स्ट्रक्चर से भी देख सकते हैं, between the two halves of the thalamus. जो थैलेमस है उनके दो हिस्से के बीच में ये पाया जाता है। It communicate with the lateral ventricles. अभी आपने देखा lateral ventricles, तो ये कह रहा है कि ये जो आपका third ventricles है ये आपके lateral ventricle के साथ कम्युनिकेट करता है, किसके थ्रू? थ्रू interventricular foramen, जो कि ऊपर में भी ये लिखा था और यहां भी आपको लिखा हुआ है। And with the fourth ventricle through a canal called the cerebral aqueduct. यहां पे देखिए ऊपर में जब आप देखोगे lateral ventricles हैं, फिर बीच में आपका third ventricles है, उसके बाद आपका fourth ventricles है। तो जो third ventricles है इसका इन दोनों के साथ संबंध है, एक कम्युनिकेशन है। अगर हम बात करें third ventricle का lateral ventricle के साथ कनेक्शन से, तो वो होता है इंटरवेंट्रिकुलर फोरमेन के साथ। और अगर हम बात करें third ventricle का फोर्थ मेम्ब्रेन के साथ, तो ये कनेक्ट होता है cerebral aqueduc के साथ में। तो इस तरीके से ये दो और जो ventricles हैं इनके साथ अपने आप को कनेक्ट करके रखता हुआ नजर आता है। इसके बाद अगला है हमारा fourth ventricle. The fourth ventricle is a diamond shaped cavity. जो fourth ventricle है हमारा वो एक डायमंड शेप्ड कैविटी है, जो कि आपको यहाँ पे ग्रीन कलर में नजर आ रहा है। डायमंड शेप की तरह दिखता है, इसका मतलब है located in the hind brain, जो कि हिंड ब्रेन में नजर आता है, वहां पे इसका पोजीशन होता है। Posterior to the brain stem, brain stem के पोस्टीरियर इसका लोकेशन होगा, and anterior to the cerebrum. अब यहाँ पे मेरा फिर से रिक्वेस्ट है कि एटलीस्ट आप इन टर्म्स के बारे में जानना चाहते हैं कि पोस्टीरियर का मतलब क्या है, एंटीरियर का मतलब क्या है, तो जरूर हमारे पहले के पार्ट को देखें। किसके रेस्पेक्ट में? सेरेबेलम के पास में ये रेस्पेक्ट में कम्युनिकेट किया गया है कि वो या तो ब्रेन स्टेम के एंटीरियर हैं, सॉरी ब्रेन स्टेम के पोस्टीरियर हैं, या तो सेरेब्रम के एंटीरियर हैं। It connects with the third ventricle via the cerebral aqueduct and extend inferiorly to the to become continuous with the central canal of the spinal cord. जैसा कि अभी हमने देखा था कि third ventricle इसके साथ कनेक्ट होता है cerebral aqueduc के साथ में, तो वो वही चीज़ इसके रिस्पेक्ट भी है, आप दोनों कनेक्शन तो एक ही है, तो इसके रिस्पेक्ट में भी आप बोल सकते हो। और आगे जाकर के ये एक्सटेंड करता है और आगे जाकर के ये बनता है कंटिन्यूअस चैन, जिसके साथ आप संबंध स्थापित कर सकते हो आपके central canal of the spinal cord को, यानी कि आपके जो मेन spinal cord है उसके सेंट्रल कैनाल से इसको लिंक करके देख सकते हैं।
The ventricle also serve as a pathway for certain medical procedure. ये जो ventricle हैं वो कुछ मेडिकल प्रोसीजर के लिए एक पाथवे का काम करते हैं। जैसे कि अगर आप कोई शंट को इंसर्ट करना चाहते हो ताकि आप ट्रीट कर सको हाइड्रोसेफेलस को, जिसका मतलब होता है कि जहाँ पे एक्सेस में आपके cerebrospinal fluid एक्यूमुलेट हो जाते हैं, उसके लिए भी यहाँ पे ventricle आपका काम करता है। या तो फिर जब कभी भी आप कोई स्पेसिफिक तरीके के ड्रग को डायरेक्टली ब्रेन में इंसर्ट करना चाहते हो तो भी यहाँ पे आपका जो ventricles है वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो आज के वीडियो में हमने बात किया बहुत शॉर्ट में कि what is the ventricles of the brain. I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। टू दी पॉइंट है, केवल शॉर्ट नोट की तरह आप इसको समझ सकते हैं ताकि आप एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आए उसको आप आसानी से अटेम्प्ट कर सकें। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।